मैं Dr Vikram Singh physics dose channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ेंगे laws of motions, Newton's laws of motions. Newton's ने क्या है, थ्री Laws Of Motions दिए थे, उनको हम आज स्टडी करेंगे। मैं आज आपका, मेरा एम्फेसिस रहेगा सिर्फ इन जो न्यूटन्स ने जो लॉज दिए हैं इनमें कुछ कंसेप्चुअल बातें हैं उन पे विशेष जोर रहेगा और मैं आपको वो ही बात समझाने की कोशिश करूंगा जो इसके पीछे कंसेप्ट छिपा हुआ है उसे समझाना है, अलग तरह से कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा मैं। तो थ्री लॉज थे, first law, second law and third law, ठीक है। तो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को हम क्या करते हैं, पढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। पहले सबसे पहले क्या करते हैं, तीनों लॉज को जो हैं लॉज उनको हम एक बार उनका स्टेटमेंट देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट लॉ का स्टेटमेंट, फर्स्ट लॉ एक्चुअली है लॉज ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं इसको। न्यूटन ने क्या किया, जो गैलीलियो साइंटिस्ट था उसने जो स्टडी की थी, उसने हमें क्या किया था कि इनर्शिया का कंसेप्ट दिया था, उससे आगे बढ़ाते हुए उसने ये लॉ दिया था और उसने उन्हें रेस्पेक्ट देने के लिए इनर्शिया का, का यूज़ भी किया, वर्ड ऑफ इनर्शिया का भी यूज़ किया ही है कि इनर्शिया का ही एक्सप्लेनेशन है फर्स्ट लॉ एक्चुअल में, कुछ भी नहीं। तो देखिए क्या है स्टेटमेंट, कई तरह के हो सकते हैं। मैं आपको क्या करता हूँ, बिल्कुल सिंपल स्टेटमेंट बताता हूँ। फर्स्ट लॉ ये है, in in absence of any external force, जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स ना हो, in absence of any external force, ठीक है, ये तो कंडीशन है। तो all objects, all objects has tendency, has tendency to oppose change in state, change in state, ठीक है। कोई स्टेट में, उनकी स्टेट में कोई भी चेंज हो रहा हो तो उसके अंदर क्या होता है, अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है तो सभी ऑब्जेक्ट्स के अंदर, हर दुनिया के अंदर, इस दुनिया के अंदर, इन यूनिवर्स, यूनिवर्स के अंदर क्या है, सभी ऑब्जेक्ट के अंदर एक टेंडेंसी है, वो क्या करते हैं अपने अंदर चेंज को, जो भी, जो भी उनकी स्टेट है, ठीक है, उस स्टेट को चेंज के अंदर वो अपोज करेंगे या रहना चाहेंगे। ये all has tendency to oppose change in state, ये इसको हम ये भी बोल सकते हैं ऑल वांट्स, ऑल ऑब्जेक्ट्स, जैसे इसको, इसको मैं यहाँ से लिख दूं तो wants to remain, wants to remain remain in in constant state, यानी कि जिस भी स्टेट में है उसी स्टेट में वो रहना चाहेंगे। यानी वो स्टेट क्या क्या हो सकती है, रेस्ट, ठीक है, और यूनिफॉर्म मोशन, मोशन, ठीक है, यूनिफॉर्म मोशन में है तो, या यूनिफॉर्म मोशन है तो दोनों स्टेट में क्या होगा, अगर रेस्ट में तो रेस्ट में रहना चाहेंगे और यूनिफॉर्म मोशन में तो यूनिफॉर्म मोशन में रहना चाहेंगे। ये है आपका हमारा फर्स्ट लॉ। यही एक्चुअल में क्या इनर्शिया की डेफिनेशन है। इसी वजह से फर्स्ट लॉ को हम क्या कहते हैं, लॉज ऑफ इनर्शिया कहते हैं। तो कई बार जब बात करते हैं फर्स्ट लॉ को तो क्या करेंगे, it is also known as first law की जगह हम क्या कह सकते हैं इसको, लॉ ऑफ या इनर्शिया भी कह सकते हैं, न्यूटन्स लॉ ऑफ इनर्शिया, ठीक है, या लॉ ऑफ इनर्शिया, इनर्शिया, ठीक है, लॉज ऑफ इनर्शिया भी कह सकते हैं इसे। बिल्कुल सिंपल सा है, ये फर्स्ट लॉ हो गया। अभी तीनों लॉज होने के बाद हम इनका एक्सप्लेनेशन डिटेल में करेंगे, इंडिविजुअल लॉ को लेंगे। सेकंड है आपका second, in absence of external force, external force नहीं था तब। अब सेकंड लॉ क्या है कि जब फोर्स आ जाएगा उसके लिए है। सेकंड लॉ किसके लिए है, अब तक क्या कंडीशन थी, कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं था। और सेकंड सिचुएशन, सेकंड लॉ इसके लिए है कि जब एक्सटर्नल फोर्स हो तो क्या इफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो कोई भी फोर्स अप्लाइड हो रहा होगा तो क्या होगा, तो देखिए क्या होगा एक्चुअली जो force applied, force applied on object, ठीक है, ऑन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर फोर्स अप्लाइड किया जाएगा, force applied on object is equals to to rate of change of momentum of object, ठीक है। यानी कि अगर आप किसी भी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई फोर्स अप्लाई करोगे तो देन उसमें क्या होगा, मोमेंटम, उसके मोमेंटम में चेंज होगा। मोमेंटम में चेंज होगा तो जो उस मोमेंटम की चेंज होने की कोई रेट होगी, ठीक है, या थोड़ा सा एक minute, rate of change of momentum of object, इसे रेट ऑफ चेंज की जगह टाइम रेट बोलना ज़्यादा अप्रोप्रिएट रहेगा, is equals to time rate of change of momentum of object. Object का momentum with respect to time जिस तरह से चेंज हुआ है उसके इक्वल क्या होगा, एक्सटर्नल फोर्स होगा। ठीक है, यानी कि देखिए दोनों को हम वाइस वर्सा भी बोल सकते हैं। यदि किसी ऑब्जेक्ट का मोमेंटम चेंज हुआ है तो उसकी जो रेट है, वो जो रेट है वो रेट क्या होगा, वो रेट होगी इक्वल्स टू टाइम रेट, उसका जो टाइम रेट होगी वो इक्वल्स टू होगी फोर्स अप्लाइड होगी। ठीक है, एंड और अगर हम उसे उल्टा बोलते हैं कि फोर्स अप्लाइड किया जाता है तो that force will be equals to equals to rate of time rate of change of momentum होगा। ठीक है, फोर्स अप्लाई किया जाएगा तो उसके मोमेंटम में चेंज होगा। ठीक है, लेकिन एक बात का और ध्यान रखना पड़ेगा, force applied on the object is equals to time rate of change of momentum of object in the direction of, ये भी जरूरी है, in the direction of force. ये जो मोमेंटम है ना, फोर्स अप्लाइड, जो फोर्स अप्लाइड है उसकी डायरेक्शन में ही मोमेंटम का चेंज होगा। ठीक है, तो ये मैं आपको, ये हमारा हो गया सेकंड लॉज। ठीक है, तो ये हमें क्या करता है, जो फोर्स जो भी अप्लाइड किया जाएगा उस फोर्स का ऑब्जेक्ट पे क्या इफेक्ट होगा। और अगर हम थोड़ा सा चेंज अलग लैंग्वेज में बोलना चाहें तो हम बोलेंगे यदि किसी ऑब्जेक्ट का किसी भी कारण से, किसी भी रीजन से यदि मोमेंटम के अंदर चेंज हो रहा है तो that time rate of change of momentum is equals to external force applied होगा। ठीक है, फिर इसका हम थोड़ा सा डिटेल में आगे और करेंगे, लेकिन स्टेटमेंट इसका ये है। ठीक, यानी कि फर्स्ट वाले में क्या था, एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट नहीं था, उसके लिए लॉ है भाई, in absence of any external force, तब उस केस में क्या होगा, वो सब उसमें टेंडेंसी में रहना चाहेंगे। ठीक है, अब नाउ थर्ड स्टेटमेंट, थर्ड जो है वो है, थर्ड स्टेटमेंट एक्चुअल में ऐसा है कि उसको बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा। बुक्स के अंदर ज़्यादातर में क्या लिखा हुआ है कि ये जो एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड होता है, एक्सटर्नल फोर्स यानी कि कोई उसके ऊपर एक्शन हो रहा है, ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर हमने क्या किया है, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड किया है तो एक एक्शन हो रहा है। तो थर्ड जो न्यूटन्स का लॉ है बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, उसके कंसेप्ट को समझना ही होगा। उसको कंसेप्ट को नहीं समझेंगे तो आपको न्यूमेरिकल्स करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएगी। ठीक है, इसलिए उसको समझना ही है। और उसके अंदर एक वर्ड में थोड़ा सा और ऐड करना चाहूंगा, वो है Force applied on an object, force देखो ये जो फोर्स जो आपने अप्लाई किया है ना उसी की बात हो रही है। फोर्स अप्लाइड ऑन ऑब्जेक्ट, ठीक है, दैट इज क्या होगा वो, उसको क्या कहें, दैट इज एक्शन, ठीक है, या एवरी, एक एवरी फोर्स, एवरी भी कर सकते हैं हम थोड़ा सा, every force applied on object that is action has, देखिए क्या होगा, जो भी आप फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट पे अप्लाइड करोगे उसको हम एक्शन बोलेंगे। एक्शन हैज इक्वल, उसके क्या होगा उस ऑब्जेक्ट पे, उसके क्या होगा, हैज इक्वल ऑपोजिट, इक्वल होगा, एक equal and opposite and simultaneous, एक वर्ड ये थोड़ा सा ऐड करना बहुत जरूरी है, simultaneous, equal opposite and simultaneous reaction, reaction, ठीक है, जो भी रिएक्शन और फोर्स, ठीक है, यानी कि अगर आपने किसी भी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई फोर्स अप्लाई किया है तो क्या होगा, उस अप्लाइड फोर्स के उसको हम क्या कहेंगे, एक्शन कहेंगे, ठीक है। तो एक्शन के साथ में एक्शन होगा, उस एक्शन के लिए क्या होगा, उस ऑब्जेक्ट के साथ में होगा ही होगा, क्या होगा, एक इक्वल उसी के सेम, लेकिन opposite in direction, opposite in direction and एक वर्ड आ रहा है साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब होता है साथ ही साथ। ऐसा नहीं है कि हमने फोर्स अप्लाई किया फिर कुछ टाइम पीरियड के बाद में या कुछ भी थोड़े से टाइम पीरियड के बाद में रिएक्शन उस पर आई, ऐसा नहीं है। साइमल्टेनियस का मतलब हो रहा है उसी समय जब आप फोर्स अप्लाई कर रहे होगे तो उसी समय क्या होगा, एक equal opposite and simultaneous and उसी टाइम पर एक क्या होगा, ऑपोजिट फोर्स भी उस ऑब्जेक्ट पे लग रहा होगा, उसे हम कहेंगे रिएक्शन। यानी कि एवरी एक्शन हैज इक्वल, तो इसके लिए एक सेंटेंस और सेंटेंस लिख लीजिए, note down, every action has equal opposite and simultaneous reaction. ये है न्यूटन्स थर्ड लॉ। हो गया। डिटेल इसकी हम क्या करेंगे, जैसे जैसे इंडिविजुअल लॉ लेंगे तब करते जाएंगे। तो देखिए आप कंसेप्ट की बातें क्या थी। फर्स्ट था लॉ ऑफ इनर्शिया, यानी कि in absence of an external force क्या सिचुएशन होगी, ठीक है। सेकंड लॉ है अगर एक्सटर्नल फोर्स हो तो वो किसके इक्वल होगा, एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट हो तो वो किसके इक्वल होगा या वो क्या-क्या चेंजेस प्रोड्यूस करेगा, सेकंड लॉ ये कहता है हमें। और थर्ड लॉ क्या कहता है कि जो आपने कोई फोर्स अप्लाई किया है तो वो फोर्स एक्शन है तो उस एक्शन के अपोजिट हमेशा क्या होगा, उस ऑब्जेक्ट पे एक रिएक्शन भी, simultaneous reaction, opposite reaction, opposite and equal reaction present होगी। ये थर्ड लॉ है, ठीक है। रब कर दूं मैं इसको, ये हो गए आपके तीनों लॉज हो गए। यानी कि कंसेप्ट के रूप में क्या है, फर्स्ट लॉज ऑफ इनर्शिया है in presence of external force. Second law कहता है कि जब एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट हो तब क्या होगा, और थर्ड लॉ में ये कहता है भाई उस एक्सटर्नल फोर्स के साथ में और क्या होगा। तीनों चीजें ये, ठीक है। अब आते हैं हम फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ का डिटेल स्टडी, ठीक है। तो मैं यहां लिख दूं first law, first Newton's law of motion, ठीक है। सबसे पहले तो ये है कि इसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं, ये तो आप बताया ही था, लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं, लॉज ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, इनर्शिया का कंसेप्ट शामिल है। यानी कि क्या है, स्टेटमेंट हमने पढ़ा ही था, तो स्टेटमेंट के हिसाब से क्या होगा, यानी कि इसको हम क्या कर सकते हैं, थ्री पार्ट्स के अंदर स्टडी कर सकते हैं। इसको क्या कर सकते हैं, थ्री पार्ट्स में स्टडी कर सकते हैं, थ्री पार्ट्स बना सकते हैं इसके, इस लॉ के। फर्स्ट ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, ठीक है। थ्री पार्ट्स के अंदर ऑब्जेक्ट होगा कोई भी, तो उसके अंदर थ्री कंडीशंस हो सकती है। पहला, पहला वो क्या है, फर्स्ट पार्ट है कि object at rest, object में भी एट रेस्ट, रेस्ट पे हो सकता है ना, देखिए ऑब्जेक्ट, ठीक है। दूसरी कंडीशन ये है यूनिफॉर्म मोशन में हो सकता है, ठीक है। अब यूनिफॉर्म मोशन में भी हम क्या कर सकते हैं, दो तरह की कंडीशंस हो सकती है, थ्री, दो पार्ट और बन जाते हैं, दो पार्ट ये बन जाते हैं। फर्स्ट पार्ट बन जाता है magnitude uniform motion in a straight line, ऐसा हो सकता है ना, uniform motion in a straight line पे हो ठीक है, uniform motion in a straight line, वैसे तो स्ट्रेट लाइन बोलने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन स्ट्रेट लाइन मैंने इसलिए बोल दिया कि थोड़ा सा आपको एक कंसेप्ट आपके साथ चले। वो कंसेप्ट ये है कि स्ट्रेट लाइन के मोशन को ही यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं, अदरवाइज जो यूनिफॉर्म मोशन माना ही नहीं जाएगा। जैसे ही मोशन ने स्ट्रेट लाइन को छोड़ा वो मोशन यूनिफॉर्म मोशन रहेगा ही नहीं। यानी कि अगर मैं uniform motion in a straight line लिखता हूं तो एक तरह से कॉन्ट्राडिक्टरी बात है, इसलिए है कॉन्ट्राडिक्टरी बात कि यूनिफॉर्म मोशन तो हमेशा स्ट्रेट लाइन पे ही होता है, अदरवाइज होता ही नहीं है। जैसे स्ट्रेट लाइन से डेविएट हुआ वो मोशन यूनिफॉर्म मोशन कहलाएगा ही नहीं। ठीक है, अब uniform motion in straight line है तो उसमें इसके अंदर क्या चेंजेस दो तरह से आ सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट, फर्स्ट चेंज आ सकता है इन टर्म्स ऑफ मैग्नीट्यूड, आ सकते हैं ना इसमें चेंज, और सेकंड है इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शंस। ठीक है, फर्स्ट लॉ को हमें क्या करना है, इस तरह से एक्सप्लेन करना है। थ्री पार्ट्स के अंदर एक्सप्लेन करना है, तीन तरह के चेंजेस उसमें किए जा सकते हैं और तीनों स्टेट है, ये तीन स्टेट है तो तीन स्टेट के तीन तरह से हम इसमें चेंजेस ला सकते हैं। तो देखिए हम फर्स्ट लॉ को तीन चेंजेस से किस, किस टर्म्स में अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। यानी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ क्या होगा, यदि कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो वो क्या होगा, फर्स्ट लॉ के हिसाब से हमेशा रेस्ट में ही रहना चाहेगा। ठीक है, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा, वो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगा। लेकिन देखिए क्या होगा, in, in, in the presence, in the absence of any external force, यानी कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है तब तक, जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है तब तक वो ऑब्जेक्ट क्या करेगा, रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहना चाहेगा। ठीक है, रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहना चाहेगा, ये ध्यान रखिएगा आप। ठीक है, सेकंड ये है, यदि कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन में है, यूनिफॉर्म मोशन में है तब देन उसकी क्या होगा, मैग्नीट्यूड के अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, जो मैग्नीट्यूड है वो ही मैग्नीट्यूड रहेगा, ये फर्स्ट लॉ कहता है। उसके मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं आएगा। स्ट्रेट लाइन में है चाहे मोशन, पर आपने क्या कर दिया, उसकी वेलोसिटी बढ़ा दिया आपने, वेलोसिटी को हमने इंक्रीज कर दिया या डिक्रीज कर दिया, इंक्रीज कर दो, डिक्रीज कर दो, जीरो बना दो, कुछ भी कर दो, कोई भी आप चेंज लेके आ गए, यानी कि क्या होगा, इन टर्म्स ऑफ मैग्नीट्यूड क्या होगा, कोई चेंज नहीं होगा। यही क्या है, फर्स्ट लॉ है।
ठीक है, यानी कि कोई मोशन अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो उसी वेलोसिटी के साथ मोशन करता रहेगा। और थर्ड ये है कि यदि कोई ऑब्जेक्ट क्या है मोशन में है, किसमें, स्ट्रेट लाइन में ही होगा, तो वो स्ट्रेट लाइन में तो वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही रहेगा, उसका वेलोसिटी की डायरेक्शन भी चेंज नहीं होगी। अगर वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो गई तो वो क्या होगा, यूनिफॉर्म मोशन नहीं माना जाएगा। यही बात देखिए हमारे क्या था, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में आती थी। वहां क्या था, वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है वो तो कांस्टेंट था, लेकिन वहां क्या हो रहा था, डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज होती जा रही थी। डायरेक्शन कंटिन्यूअस चेंज हो रही थी, इसका मतलब क्या था, वहां पे कोई ना कोई एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट होगा, कोई ना कोई एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट होगा, और बगैर एक्सटर्नल फोर्स के डायरेक्शन चेंज नहीं होगी। तो इसका मतलब ये है कि फर्स्ट लॉ के अनुसार जब भी, जब भी कोई अगर एक्सटर्नल फोर्स एब्सेंट है किसी ऑब्जेक्ट पे, तो तीनों कंडीशंस के रूप में उसमें कोई चेंज नहीं होगा। यही आपका फर्स्ट लॉ ऑफ इनर्शिया या laws of inertia, first laws of Newton's first law of motion है। अब एग्जाम्पल इसकी डे टू डे लाइफ के अंदर एग्जाम्पल्स हम करते हैं कि जैसे मान लो कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, ठीक है, तीनों कंडीशन के अंदर है तो वो उन्हीं में रहेगा, उसी कंडीशन में रहेगा, उसे एग्जाम्पल करते हैं। फर्स्ट देखिए आप एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए रेस्ट, रेस्ट के एग्जाम्पल, ये रेस्ट लिया मैंने। अब रेस्ट का एग्जाम्पल है हम बस, बस का जो एग्जाम्पल है बहुत बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, हर आदमी ने बस का एग्जाम्पल को फील किया है। तो देखिए हम क्या है, बस खड़ी है, बस में हम बैठे हैं, तो जैसे ही बस चलेगी, बस चलते ही क्या होगा, बस तो चलेगी, बस चलने से क्या होगा, बस में चलने से हम खड़े रहेंगे तो हमें क्या होगा, बस के साथ हम बस के ही पार्ट हो गए, ठीक है, तो हमको क्या होगा, झटका लगेगा, झटका लगेगा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, उसको अपोज करेंगे, ठीक है, बस चल रही है तो उसको हम अपोज करेंगे, इसी का इसीलिए क्या होता है, वो फर्स्ट लॉ के अनुसार से वो जो बस के अंदर कोई बैठा होगा वो क्या करेगा, अगर जैसे ही बस चलेगी तो बस को चलने की वजह से वो उसको अपोज करेगा। तो टेंडेंसी जो है मेरे में अपोज करने की, उसी टेंडेंसी का explanation first law of Newton से आता है, ठीक है। एक बहुत ही सिंपल एग्जांपल है कॉइन का। देखिए गिलास है आपका, गिलास के ऊपर हमने क्या कर दिया, एक पेपर शीट रख दी, उसके ऊपर हमने क्या कर दिया, एक कॉइन रख दिया। अब कई हम यार कईयों ने किया भी होगा, ठीक है, कई लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया भी होगा, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन ये है, इसको भाई ये एक्सपेरिमेंट, इस एक्सपेरिमेंट के अंदर जो भी रिजल्ट आता है उसका एक्सप्लेनेशन फर्स्ट लॉ से मिलेगा। इस कॉइन को हमें क्या करना है, बगैर टच किए इस गिलास में गिराना है। तो हम इसको कैसे करेंगे, इसको जिस टेक्निक से करेंगे उस टेक्निक की रीजन जो है वो क्या है, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है। हम क्या करेंगे, सडन बिल्कुल झटके से इसको खींचेंगे। जब हम इसको झटके से खींचेंगे तो क्या होगा, इसके अंदर तो क्या हो जाएगा, मोशन आ जाएगा एक्सटर्नल फोर्स की वजह से, लेकिन ये जो कॉइन है तो कॉइन को पे क्या होगा, कोई भी फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा होगा, तो उस वजह से क्या होगा, ये जो कार्ड है वो तो झटके से आगे निकल जाएगा और कॉइन क्या है, फर्स्ट लॉ की रीजन की वजह से क्या होगा, वो वहीं रहेगा और इस गिलास के अंदर गिर जाएगा। ये है हमारा फर्स्ट लॉ का एक एग्जाम्पल, ठीक है। फिर है कुछ बहुत सारे एग्जाम्पल है, उनमें से जैसे एग्जाम एग्जाम्पल है, हम क्या कर रहे हैं, कोई कारपेट होता है, मान लो हम क्या करते हैं, कारपेट के ऊपर धूल झाड़ते हैं, कपड़ों पे धूल झाड़ते हैं, कपड़े सुखाते हैं। जैसे आपने देखा होगा ना, आपके अंदर आपकी मदर क्या करती है, कभी ओढ़नी को सुखाती है, तो ओढ़नी को सुखाने के लिए क्या करते हैं, सिंपल क्या करते हैं कि आप हवा में सुखा दो, धूप में सुखा दिया तो क्या होगा, धूप से उसका कलर उड़ जाएगा। तो उसे क्या करना है, धूप में भी नहीं रखना है, हवा में रखना है तो उसमें टाइम लगेगा। तो अब उसको सुखाने के लिए भी हमारी क्या करती है mother, first law of Newton's को, Laws Of Motion को इस्तेमाल, Newton's first law of motion को इस्तेमाल करती हैं। क्या करती हैं, दो लेडीज़ ओढ़नियों को पकड़ती हैं, पकड़ के क्या करती है, उसको यूं झटका देती है। जब दोनों झटका देती है तो क्या होता है, उस झटके की वजह से क्या होता है, जर्क की वजह से ओढ़नी तो नीचे आती आती है, लेकिन वो झटका क्या ओढ़नी में तो ट्रांसफर हो जाता है, लेकिन उसके अंदर प्रेजेंट वाटर जो हमारी जो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स है उनके ऊपर वो क्या होगा, ट्रांसफर नहीं होगा। जब ट्रांसफर नहीं होगा तो क्या होगा, वो फुहारों के रूप में हवा में ही रह जाएगी और वो नीचे कारपेट नीचे, वो है सॉरी जो ओढ़नी है वो नीचे आ जाएगी, चद्दर होगा या कुछ भी होगा, ठीक है। इस वजह से फिर हम क्या करते हैं, उसको दो तीन बार झटके देते हैं तो जितनी भी वाटर वेपर्स होती है वो इनर्शिया की वजह से वहीं रह जाती है और वो नीचे चला जाता है, ठीक है। फिर हवा के साथ वो इधर उधर हो जाती है, यानी उनका उनसे अटैचमेंट दूर हो जाता है। ऐसे चार पांच बार करके उसके अंदर मैक्सिमम पानी को उड़ा दिया जाता है और विद इन टू या वन या टू मिनट के अंदर वो ओढ़नी सूख करके हमारे हाथ में आ जाती है। बाकी अदर इफेक्ट भी लगेंगे, लेकिन मेन इफेक्ट जो किसका था, फर्स्ट लॉ ऑफ इनर्शिया की वजह से, न्यूटन्स लॉ की वजह से वो ओढ़नी सूखती है। जब हम क्या करते हैं, एक कारपेट है, कुछ भी सीट है, बस की सीट है या कोई भी चीज़ है, उसके ऊपर हम क्या करते हैं, लार्ज हिट करते हैं लकड़ी से किसी से। हिट करने से क्या होता है, वो कारपेट तो हिलता ही हिलता है, लेकिन उसकी वजह से क्या होता है, जो धूल होती है ना वो वहीं रह जाती है। इनर्शिया की वजह से धूल रह जाती है, कारपेट नीचे प्रेस हो जाता है, तो वो धूल क्या जाती है, हवा में रह जाती है। फिर धूल और कारपेट में कनेक्शन हटते वो क्या होगा, हवा के साथ जो हवा का हल्की सी हवा जो चल रही होती है उसके से भी वो उड़ जाती है, जबकि पहले नहीं उड़ पा रही थी क्योंकि पहले क्या वो उनका अटैचमेंट में थी, लेकिन जैसे ही हमने कारपेट के ऊपर लगाया तो फर्स्ट लॉ की वजह से वो धूल उस कारपेट से उड़ती है। ये एक एग्जाम्पल है। तो इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। कुछ हम क्या कर सकते हैं, जैसे यूनिफॉर्म मोशन के भी दे सकते हैं। यूनिफॉर्म मोशन का है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर यूनिफॉर्म मोशन में है, उसमें भी ठीक फिर वही बस वाला आ जाता है। बस के अंदर हम चल रहे हैं, हम भी क्या है, हमारा भी क्या है, यूनिफॉर्म मोशन के साथ, बस के साथ साथ हम भी यूनिफॉर्म मोशन करते हैं रिलेटिवली।
ठीक है, तो हमारा, हम भी मोशन कर रहे हैं। तो जैसे ही बस ने क्या किया, सडन ब्रेक लगाया, ब्रेक लगाते ही क्या होगा, बस तो रुक जाएगी, लेकिन हम क्या करेंगे, उस रुकने के अपोज करेंगे और कंटिन्यूस मोशन में ही रहना चाहेंगे। तो कंटिन्यूस मोशन में रहने की वजह से हमारे क्या होगा, हमारे अंदर बेंडिंग आएगी और हम आगे की तरफ बेंड होंगे। तो ये बस में जो झटके आते हैं, वो झटके आने की वजह क्या है, वो वजह है first law of inertia, inertial law of Newton's law. First law की वजह से ही वो बस में हमें झटके आते हैं। ठीक है, ठीक वैसे ही है इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शन। अगर आप क्या कर रहे हो, किसी भी ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन में चेंज करना चाहोगे तो भी वो क्या करेगा, उसको अपोज करेगा। ठीक है, जैसे ही आपने डायरेक्शन में चेंज किया तो डायरेक्शन जैसे चेंज होगा तो उस डायरेक्शन की चेंज को अपोज करेगा। ठीक है, आप जो बस की जो क्या होता है, गाड़ी का जो पहिया होता है, वो पहिया क्या करता है, मूव करता है। ठीक है, उसने तो क्या किया, मोशन लिया, लेकिन क्या हो रहा है उसके अंदर डायरेक्शन में चेंज हो रहा है, लेकिन उस पर लगे हुए धूल का कण है, वो क्या करेगा, उस डायरेक्शन में चेंज को अपोज करेगा। अपोज करेगा तो फिर क्या होगा, वो अपोज करेगा तो वो उससे अलग हट करके टेंजेंशियली क्या करेगा, आगे की तरफ जाएगा, उसके अंदर मोशन है, आगे की तरफ जाएगा। तो इसलिए मडगार्ड आगे लगाना पड़ता था कि वो मडगार्ड उसको धूल के कण को, मिट्टी मड के कण को, मड के ड्रॉपलेट्स को रोक ले। ठीक है ना, तो वहां भी देखो उसने डायरेक्शन में चेंज का भी विरोध किया है। ठीक है, यानी कि एक बार स्टार्ट हुआ तो उसके अंदर क्या हो रहा है, जो वेलोसिटी है वो तो सारी एक स्पीड तो क्या, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी तो वहां पे क्या होता है, कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है, लेकिन क्या हो रहा है, उसने डायरेक्शन में चेंज को उसने अपोज किया है। साथ ही साथ में हालांकि थोड़ा बहुत वेलोसिटी में भी चेंज हो रहा है, उसको भी अपोज किया है, लेकिन साथ साथ उसने डायरेक्शन के भी चेंज को भी अपोज किया है। इसकी वजह से वो मड क्या हो जाता है, टेंजेंशियली आगे की तरफ फेंकता है या पीछे की तरफ फेंकता है। ठीक है, तो ये टेंजेंशियली फेंकेगा। तो ये हमारा हो गया तीनों के तरह के छोटे मोटे एग्जाम्पल। इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं बुक्स में, इंटरनेट पे बहुत जगह हैं। अब इनको जब भी इन एग्जाम्पल्स को स्टडी करेंगे तो थोड़ा सा इन एक्सप्लेनेशन को याद रखेंगे, फर्स्ट लॉ ऑफ इसके से करेंगे। ठीक है, हो गया, ये खत्म कर दूं मैं इसे। अब आते हैं हम वापस detailed explanation of second law of motion. ठीक है, फर्स्ट लॉ के सारे कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए। Second law of, second law of motion जो है, देखिए Second law of motion की न्यूटन को ने खोज कैसे की थी, उसकी आवश्यकता कैसे पड़ी थी। अभी पिछले जो वीडियो था, लास्ट वीडियो के अंदर हमने क्या है, मोमेंटम का कंसेप्ट पढ़ा था। अभी तक मोमेंटम के बारे में पढ़ चुके थे। मोमेंटम क्या होता है? Momentum is P, that is M into V, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी है। मोमेंटम क्या है? एम इंटू वी है, ठीक है। तो अब कोई भी मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट है या दो ऑब्जेक्ट है मान लीजिए एम वन और एम टू, ठीक है। तो न्यूटन ने क्या देखा कि भाई दो ऑब्जेक्ट है, इन दोनों के ऊपर हमने क्या किया, एक सेम फोर्स अप्लाइड किया, एक ही फोर्स उन्होंने क्या किया, ऑब्जेक्ट वन पे और ऑब्जेक्ट टू पे अप्लाई किया, ठीक है। ये इस समय क्या है, रेस्ट पे है, ठीक है, ऑब्जेक्ट रेस्ट पे हैं। तो उसने क्या किया, इस पे फोर्स को अप्लाई किया, तो फोर्स ने एक ही अप्लाई किया, ऑब्जेक्ट क्या है, एक ही है, एम वन और एम टू। तो अब क्या है कि जब उसने फोर्स अप्लाई किया तो इनके पास में क्या है, कुछ रिजल्टेंट क्या होगा, चेंज, इनके मोमेंटम में चेंज आएगा, ठीक है, मोमेंटम में चेंज आएगा। तो मोमेंटम में चेंज आया तो उसने ये कहा भाई ये मोमेंटम में जो चेंज आया वो तो अलग अलग आ रहा है, एक ऑब्जेक्ट का अलग आ रहा है, दूसरे ऑब्जेक्ट का अलग आ रहा है, यानी चेंज इन मोमेंटम क्या हो रहा है, डिफरेंट हो रहा है। वो किस पर निर्भर कर रहा है, क्या चेंज इन मोमेंटम जो होगा, उसने इसको इसको इनकी स्टडी की, भाई इनके मोमेंटम में क्या चेंज आता है एक फोर्स अप्लाई करने पर। किसी भी दो ऑब्जेक्ट के ऊपर हमने एक कांस्टेंट फोर्स अप्लाई किया तो देखिए उसके द्वारा मोमेंटम में चेंज क्या आ रहा है। तो अब क्या है कि इस फोर्स की वजह से क्या होगा, इनमें मोमेंटम जो होगा वो तो एक जैसा ही चेंज होगा, इनका दोनों का मोमेंटम एक ही तरह से चेंज होगा। लेकिन उसने ये महसूस किया भाई जब हमने हमने अप्लाई किया तो जो इनको वेलोसिटी जो इनको मिली, जो वेलोसिटी मिली थी वो क्या है, दोनों को अलग अलग मिल रही है। वेलोसिटी जो है देखिए अब अलग अलग मिल रही है, वो किस पे डिपेंड कर रही है, मास पे डिपेंड कर रही है। यानी एक फोर्स की वजह से हल्के ऑब्जेक्ट को तो क्या हो रही है, ज़्यादा वेलोसिटी मिली, और जो हैवी ऑब्जेक्ट था उसको वेलोसिटी क्या हो गया, कम मिली। तो उसने इस चीज़ को स्टडी करके देखा कि कुछ ना कुछ ऐसा है, कुछ ना कुछ ऐसा है जो क्या है, सेम फोर्स को दो अलग अलग ऑब्जेक्ट विथ डिफरेंट मास पे अप्लाई किया तो इनको क्या हो रहा है, जो वेलोसिटी जो है ना वो क्या हो रही है, डिफरेंट डिफरेंट मिल रही है, अलग अलग तरह की वेलोसिटी मिल रही है। तो यहाँ से उसने क्या किया, उसके दिमाग में आया भाई ज़रूर कि ये जो मोमेंटम जो चेंज हो रहा है किसी भी को फोर्स को अप्लाई करने की वजह से, ये मोमेंटम और जो फोर्स अप्लाई है उसके बीच में कोई रिलेशनशिप है।
ठीक है, जब उसने चेंज इन मोमेंटम और फोर्स अप्लाई को जब महसूस स्टडी किया तो उसने देखा इन दोनों के बीच में कोई ना कोई रिलेशनशिप है। फिर जैसे उसने क्या कर दिया, फोर्स की वैल्यू चेंज करी, फोर्स की वैल्यू चेंज करी तो भी उसने क्या देखा, अरे भाई इसके बाद क्या हो रहा है, फोर्स चेंज किया तो मोमेंटम, फिर मोमेंटम में चेंज आ गया, इसका मतलब मोमेंटम अलग हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ही हम किसी कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं तो force and momentum are inter related. इसका मतलब क्या है, फोर्स और मोमेंटम एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड है। ठीक है, तो उसने क्या किया, इसी कंसेप्ट पर आधारित कि भाई force applied is related with momentum changed, जो भी मोमेंटम चेंज हुआ उसके साथ वो रिलेटेड है। तो इस रिलेशन को उसने स्टडी करके, एक्सपेरिमेंटेशन करके Second Law Of Motion दिया। ठीक है, Second Law Of Motion दिया, यानी कि force is directly proportional to rate of change of rate of change of momentum, rate of change of momentum, change of momentum with respect to time. Time है, जो भी मोमेंटम की रेट ऑफ चेंज हो रही है उसके क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, F is directly proportional to D P upon D T, यही हुआ D P upon D T. अब हम जानते हैं P is equal to क्या है, P is equal to D of M V upon D T. ठीक है, अब ये क्या हो रहा है, एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे ही अप्लाई किया जा रहा है, इसका मतलब m क्या है, कांस्टेंट है। जब m constant है तब क्या होगा, ये m अपने बाहर आ जाएगा, तो F is directly proportional to m dv upon D T. ठीक है, और तो इसका मतलब क्या हो गया, F is directly proportional to M A. F क्या है एक्चुअल में, m, ये d v upon d t क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है, तो ये F is directly proportional to M A. अब इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के रेशियो को हमें क्या करना था, एक कांस्टेंट में इक्वल में बदलना था, तो हमें क्या करना होता है, एक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो F is equal to K M A. ठीक है, फिर क्या है कि इनकी F, M और A और इनकी जो यूनिट्स है ना वो इस तरह से दी गई थी कि इनकी वजह से क्या हो रहा था कि स्टडी के अंदर हमने बताया K is equal to आ गया वन, K की वैल्यू क्या आ गई वन, क्योंकि इनकी यूनिट्स इस तरह से ली गई थी कि ताकि K की वैल्यू उसकी वन आ जाए, तो K की वैल्यू क्या हो गई, वन हो गई। ठीक है, तो K की वैल्यू वन हो गई, तो F is equal to क्या हो गया, एम ए। ठीक है, यानी External force applied, external force applied is equals to time rate of change of momentum, that is also equals to product of mass and acceleration produced, acceleration produced, देखिए एक्सेलरेशन है, अभी एक्सेलरेशन ये वेक्टर है तो ध्यान से देखिए आप, acceleration produced in direction of force, acceleration produced in direction of applying force, applied force, applied force की डायरेक्शन में ही एक्सेलरेशन प्रोड्यूस के प्रोडक्ट क्या होता है। यानी कि इसको मैं रब करके देखिए, जो स्टेटमेंट नई चीज आई वो क्या आई स्टेटमेंट से कि external force applied on object, object is equals to equals to product of of mass and acceleration, ठीक है, produced produced in direction of of applied force. देखो ये डायरेक्शन बहुत जरूरी है कि अब तक हम क्या कर रहे थे, सिंपल करते जा रहे थे कि force is equal to tenth level में हमने क्या किया था, F is equal to M into A था, लेकिन अब क्या है, इस ए को हमें वेक्टर फॉर्म में भी इसको याद करना है, तो हमें एक्सप्लेनेशन का यही एक्सप्लेनेशन बेस्ट बेटर एक्सप्लेनेशन होगा। क्या होगा, product of mass and acceleration. तो हमें ये बताना होगा कि ये एक्सेलरेशन हमेशा किस डायरेक्शन में होगा, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन हमेशा डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड फोर्स ही होगी। ये आपको साथ साथ में याद रखना पड़ेगा। तो ये है हमारा Second Law Of Motion, ठीक है, इसे नोट डाउन कर लीजिए। तो क्या था, F is equal to D P upon D T is equal to D M V upon D T is equal to M D V upon D T is equal to M A. ये वेक्टर वेक्टर है तो इन डायरेक्शन ऑफ, ये है हमारा First Law Of Motion. इसको देखिए, अब इसको देखिए हम क्या हो रहा है, दो चीज दो तरह के चेंज हो रहे हैं। देखिए मोमेंटम में क्या हो रहा है, दो तरह से चेंज हो रहा है। यदि मोमेंटम की क्या हो रही है, मैग्नीट्यूड, ठीक है, दो बातों को ध्यान रखना, if magnitude of P change हो रहा है तब भी हमें क्या होगा, फोर्स अप्लाई करना ही पड़ेगा। और यदि if direction of P is changed, अगर डायरेक्शन ऑफ पी भी चेंज हो रही है, पी वेक्टर is change हो रही है, तब भी क्या होगा, हमें एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करना ही पड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि एक्सटर्नल फोर्स, यानी if there is rate of change, rate there is change in magnitude as well as direction, अगर मोमेंटम के मैग्नीट्यूड के साथ साथ या मैग्नीट्यूड डायरेक्शन या दोनों में कोई चेंज आ रहा है, इसका मतलब वहां पे कोई ना कोई एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या हो गया, if there is change in, if there is change in in magnitude, magnitude comma direction or both of P, then P vector, then there is always external force present, ठीक है। तब वहां पे क्या होगा, एक्सटर्नल फोर्स प्रेजेंट होगा ही होगा। At that force is equals to rate of change of momentum with respect to t. वो फोर्स हमेशा क्या होगा, dp upon dt के टाइम रेट ऑफ चेंज के इक्वल होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा आपको क्या है इसका, ये जो फोर्स है इसका हम क्या कर सकते हैं, इस F is equal to D P upon D T है ना, तो इससे हम दो तरह और बना सकते हैं। F X is equal to क्या कर सकते हैं, D P X upon D T भी लिख सकते हैं, और इसको ऐसे ही F Y is equal to D P Y upon D T भी लिख सकते हैं, और F of Z is equal to D P Z upon D T भी ले सकते हैं। ये थोड़ा सा इसमें हम वेक्टर भी अप्लाई कर सकते हैं, ये भी होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसको थोड़ा सा और अगर डिटेल में लिखना चाहो तो हम लिख सकते हैं F of X is equal to M A X is equal to F of Y is equal to M A Y, और F of Z is equal to M A Z, यानी एक्सेलरेशन इन जेड डायरेक्शन भी होगा। ये इसका वेक्टर एक्सप्लेनेशन है, ये ऊपर हमने ये लगा दिया, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो ये है हमारा second law of motion.
ठीक है, यानी कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर हमने एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड किया है तो एक्सटर्नल फोर्स क्या करेगा, चेंज इन मोमेंटम प्रोड्यूस करेगा। कैसे करेगा, क्या करेगा, वो तो क्या कर रहा है, कैसे अप्लाई कर रहे हैं फोर्स, इस पर डिपेंड करता है। लेकिन एक्सटर्नल फोर्स होगा तो भैया मैग्नीट्यूड में चेंज हो सकता है, पी के डायरेक्शन में चेंज हो सकता है, या दोनों में ही चेंज हो सकता है। और उसी चेंज की, उसी चेंज की टाइम रेट वैल्यू है वो एक्सटर्नल फोर्स के इक्वल होगी। ये है हमारा सेकंड लॉ ऑफ मोशन। ठीक है, तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कुछ कंसेप्ट के साथ, very important concepts of third law. Third law के कुछ कंसेप्ट करने हैं, उसका मैं थोड़ा सा सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। फिर देखिए आप थर्ड लॉ के वीडियो को, एक्सप्लेनेशन को बहुत ढंग से करना है, क्योंकि उसको समझने से ही थर्ड लॉ को जैसे ही हम समझेंगे तभी क्या होगा, सेकंड लॉ और थर्ड लॉ की हेल्प से ही देखिए आप हॉर्स एंड कार्ट जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व होगी। सॉल्व करेंगे हम उसको, उसका कंसेप्ट समझेंगे, उसका एक छोटा सा वीडियो बनाएंगे और उसी के सारे क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चंस आते हैं। फिर सेकंड आपका टेंशन, टेंशन जो होती है ना, टेंशन क्रिएटेड इन रोप और रॉड वगैरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो इससे सॉल्व होंगे। फिर आपके एस्केवेटर जो हमारे, ठीक है, जो ये लिफ्ट, लिफ्ट के जितने भी क्वेश्चंस हैं, वेट इन लिफ्ट, ठीक है, उसके प्रॉब्लम्स हम क्या करेंगे, इन्हीं दो लॉज के एक्सप्लेनेशन से ही समझेंगे। ठीक है, पुलीज, पुली जो होती है, पुली के जितने भी एग्जाम्पल है वो हम क्या करेंगे, इसी से समझेंगे। सर्कुलर मोशन का जो होगा वो भी इसी से समझ में आएगा। ठीक है, तो यानी कि पेंडुलम, पेंडुलम का मूवमेंट भी क्या होगा वो इसी, इन्हीं लॉ से ही समझ में आएगा। तो अब देखिए आप थर्ड लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सेकंड लॉ और थर्ड लॉ दोनों के जो कंसेप्ट है उनकी सहायता से ही हम डिफरेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है, मिलते हैं बहुत ही जल्द नए वीडियो के साथ। पहले हम थर्ड लॉ का एक्सप्लेनेशन समझेंगे और उसी के साथ हम क्या करेंगे, कोई एक टॉपिक लेंगे, उस एक टॉपिक को हम पहले उसका कंसेप्ट समझेंगे, फिर उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स करेंगे। ठीक है, तो फिर आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए जिससे आपको इसके वीडियो के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिल सके। वीडियो को हमारी टैगलाइन के साथ समाप्त करते हैं, generate your concepts, all concepts and kill all doubts. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।